प्रधान मंत्री नरेंद्र मोडी नेद्रु थ्वल्लोनी केंड्र प्रभुत्वो निर्वहिस्टन विकसित भारत संकल्प यात्रकारिक्रमं स्रीकाकुलं असंगली नियोजकवर्गं स्रीकाकुलं रूरल मन्नलं बलिवाडा पंचायतीलो निर्वहिंचर। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोडी साल धिल्लो नी बीजेपी केंद्र प्रभुत्वं विविद वर्गाला अभ्युनती कोसं अमनुचेस्त न संक्षेमा पदकाल गुरिंची रामेन प्रजल्लो अवगाहन कल्पिंचेंदकू, वारिकी नेरुगा अकडे अंदिंचेंदकू प्रधान मंत्री नरेंद्र मोडी नेध्र थ्वल्लो नी बीजेपी केंद्र प्रभुत्वं गद्धे इत्तुन अमलुचेस्त न संक्षेमा पदकाल नू प्रती उक्करू पोन्दाल नी क्यालेंदर पैणूनना क्यू आर कोड्स कानीं चेसी पदकाल गुरिंची तेलिसको अबिवर्दी अधिकारी मन्नल पंचायती अधिकारी विविदा साखल अधिकार लो पालगोनी केंद्र प्रभुतों अमलुचेस्त न मुख्यमैन पदकालनो विवरिस्तारनी लब्धितारल न तो माटलाडिंची बारी अनुभुवालनो ग्रामस्तिल को तिलिये जेस्तार नी चल्ला वेंगिते स्वर्राहु तिलिप हैं इकारिक रमलो चल्ला वेंगिते स्वर्राहु तो पाटू बीजेपी जिल्ला उपाद्यक्षण साधु किरन गुमार स्रीका कुलम असेंबली कोकन मिनर रावाड़ा पुरुशोत्तम तदितरलु पालगोनार यही समय है सही समय है भारत का अनमोल यही समय है हर देश की विकास यात्रा में एक समय ऐसा आता है जब देश खुद को नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ाता है नए भारत के इस्रजन का यह अमरुत्काल है यही कोटी कोटी देश वाचियों का संकल्प है अमरुत्काल पचीस वर्च का है लेकिन हमें अपने लक्षों की प्राप्ति के लिए अभी से जुड़ जाना है असक्य भुजाओ की शक्ती है गली-गली में देश भक्ती है कुम उठो तिरक का लहरा दो भारत के भाग्य को फेरा दो नए भारत को करने का यही समय है बीते वर्चों में शुरूही अनेक योजनाओं का लाव करोडों गरिवों को उनके घर तक पहुचा है लेकिन अब हमें सेक्चुरेशन तक जाता है पूर्णता तक जाना है सत्प्रतिशद गामों में सडके हो सत्प्रश्य योजना और गैस करेक्शन हो सरकार की विमा योजना हो पेंशन योजना हो आवाच योजना से हमें हर उस व्यक्ति को जोड़ना है जो उसके हकदार है मेरे परिवार जनो पिक्सित भारत संकल्ब यात्रा सेच्चुरेशन के सरकार के लक्षों को प्राप्त करने का ससक्त माध्यम बनेगी आज हर तरफ भारत की इस सफलता की चर्टा है कि हमारी सरकार के बांच वर्षों में तेरा करोड से जादा लोग गरीबी से बाहर निकले हैं 2014 में हमने सेवक की भावना से आपके सेवक की तरह काम करना शुरो किया जिने सबसे दूर समझा जाता था सरकार खुल चल कर उनके बांस गई 2014 से पहले देश के गवों में स्वच्छता का दाइरा 40 प्रतिशत से भी कम था आज हम सत्प्रतिशत के लक्ष पर पहुत रहे हैं हमारी सरकार से पहले एल्पीजी कनेक्शन सिर्फ पच्चास पच्पन प्रतिशत गरों में था आज करीब करीब सो प्रतिशत घरों में महिलाओं को दुय से मुक्ती मिल चुकी है पहले देश के सिर्फ पच्पन प्रतिशत बच्चों को ही जीवन रक्षक टी के लगपाते थे आज लगबग सत प्रतिशत बच्चों का टी का करन हो पा रहा है आज आजी के बाट साथ दसकों में देश के सिर्फ सत्र प्रतिशत गरामिन परिवारों तक नल से जल की सुविदा थी जल जीवन मिशन की बज़े से आठ ये भी सत्र प्रतिशत तक पहुँच रहा है मोदी ने समाज के वन्चितों को अपनी प्रत्विक्ता बनाया क्योंकि वो लोग हैं जिनके बीच में जिया हूँ मैंने कभी ऐसे परिवारों की रोटी खाई है मैंने कभी समाज के आखरी व्यक्ति का नमक खाया है मैं आज वो कर्ज चुकाने आया हूँ यह यात्रा 15 नमेंबर भगवान बिर्शाम मुंडा की जन्वजेंती से शुरू करके अगले साल 26 जन्वरी तक उसको चलाये जाएगा इस यात्रा में सरकार मिशन मूड में बेद के गाउं गाउं जाएगी हर गरीब हर वन्चित को सरकारी योजनाओं का जो हकदार है उसके हक के लिए उसको लाभारती बनाया जाएगा 2018 में केंदर सरकार ने ऐसे ही एक गराम सरवाज अभियान चलाया था भारत सरकार के एक हजार अफसरों को वो गाउं में बेजा था गराम स्वराज अभियान की तरह ही हमें विख्षित भारत संकल्प यात्रा में भी ऐसे हर हकदार को मिल करके इस योजना को सभल करने का पन ले करके निकलना है विख्षित भारत संकल्प यात्रा एक तरह से देश के गरीबों को देश की माता और बहनों को देश के नव जवानों को देश के किसानों को मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की भी गारंटी भारत को करने का यही समय है 21 सदि में भारत के सपनों और आकांचाओं को पूरा करने से कोई भी बादा अब हमें रोक नहीं सकते यही समय है सही समय है भारत का अनमोल समय है ये ही समय है थे हुश समय है झाल झाल